नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं शुक्र राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। दैत्य गुरु ने अपनी पिछली राशि वायु तत्वीय राशि मिथुन राशि को छोड़कर जल तत्वीय राशि KARK राशि में अपना गोचर प्रारंभ कर दिया है 28 सितंबर 2020 तक के लिए। आकर्षण, दाम्पत्य सुख, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव, कला, संगीत, जहां बात खूबसूरती की हो, जहां सुख व ऐश्वर्य की हो, वहां है शुक्र। इन सभी के प्रतिनिधि ग्रह हैं शुक्र। KARK राशि में शुक्र का यह गोचर मेष से लेकर meen राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो प्रत्येक ग्रह का अपना अपना विभाग है। हर ग्रह अपने विभाग से संबंधित विशेष प्रभावों को अपने गोचर काल के बदलाव में प्रदर्शित करते हैं। तो शुक्र का जो विभाग उनको प्राप्त हुआ है वो दाम्पत्य का है, सुख का है, ऐश्वर्य का है। अगर आपकी जन्म कुंडली में ये बलवान अवस्था में बैठे हैं, बली हैं, तो निसंदेह ये गोचर काल आपके लिए सुख प्रदायक बन जाएगा, क्योंकि जल तत्वीय ग्रह और जल तत्वीय राशि में संचरण करेंगे। एक और बात बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं राशियों का सिलसिला। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। देखा जाए तो आपकी राशि से वर्तमान समय में शुक्र चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं और ये शुक्र आपके सप्तमेश और धनेश हैं। धनेश का संबंध, सप्तमेश का संबंध आपके सुख भाव से यहां विचारणीय है। क्या इस गोचर काल में शुक्र के ऊपर शनि की दृष्टि है? तो सीधी सी बात है कि शनि की दृष्टि शुक्र पर हो तो यह राजयोग भंग करने वाला होता है। और मैं सदैव एक बात कहा करता हूं कि अगर चारित्रिक मजबूती हो तो राजयोग भंग नहीं होगा। निसंदेह इस गोचर काल के दौरान जहां आप घूमना फिरना पसंद करेंगे, मौज मस्ती करना पसंद करेंगे, दोस्तों के संग समय व्यतीत करना पसंद करेंगे। तो वहीं परिवार में प्रेम बना रहेगा, सौहार्द बना रहेगा। बस एक बात का ख्याल रखना है कि चतुर्थस्थ ग्रह घर का माहौल खराब करने का भी कई बार काम करते हैं, घर में कलह का वातावरण भी उत्पन्न कर देते हैं। तो हो सकता है आपके कारण, हो सकता है आप किसी ऐसी बात पर जिद किए बैठे हो जिसके लिए आपके घर परिवार वाले, विशेषकर बड़े बुजुर्ग यानी माता पिता राजी न हो। हो सकता है आप अपने प्रेम को विवाह में तब्दील करने पर तुले हुए हों और आपके माता पिता इसके चलते इस बात के विपक्ष में हो और घर का माहौल इसके चलते खराब हो जाएगा। आपको सावधान रहना होगा। हालांकि भौतिक सुख सुविधाओं का लाभ आप भरपूर रूप से उठाएंगे, एकाग्रता बढ़ेगी, आप अपने कार्य पर इसके चलते पूरा ध्यान दे सकेंगे। कार्य क्षेत्र के लिए बढ़िया है, क्योंकि प्रेम संबंध के कारक हैं, सुख और ऐश्वर्य के कारक हैं, तो वो तो दे रहे हैं, साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में भी आपका ध्यान बनेगा, वहां आपकी छवि सुधरेगी, वहां ज्यादा से ज्यादा आप काम कर सकेंगे। करियर में ग्रोथ होगा। नौकरी में अगर चेंजिंग करना चाहते हैं, बदलाव करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, आपको इसका फायदा मिलेगा। मिला जुला करके देखा जाए तो कर, मेष राशि के जातकों को मैं दो बातें कहूंगा। यह गोचर आपके लिए 70% फायदेमंद है। 30% परेशानी अगर आएगी तो आपके स्वभाव के कारण आ सकता है। आपको अपना स्वभाव बदलना चाहिए, चारित्रिक मजबूती होनी चाहिए। बाकी किसी प्रकार की चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है। मां भगवती जगदम्बा के मंदिर में जाकर के उनका दर्शन करते रहिए। आपको यह गोचर सभी प्रकार से बढ़िया, 28 सितंबर तक की बात है, बढ़िया रहेगा आपके लिए। और बात अगर हम वृषभ की कर लें तो वृषभ राशि जातकों के लिए गोचर पराक्रम भाव में होने जा रहा है। आपके राशिपति हैं शुक्र, षष्ठम पति होकर के पराक्रम भाव में गोचर करेंगे, तृतीय भाव में गोचर करेंगे, यह बढ़िया होगा आपके लिए। आर्थिक लाभ की स्थिति बनेगी, मान सम्मान में भी जहां वृद्धि होने वाली है, वहीं छोटी मोटी यात्राओं का विचार करते हैं कुंडली के तृतीय भाव से। ये यात्राएं होंगी और आपके लिए फायदेमंद होगी। चुनौतियों का सामना आप डटकर उनका मुकाबला करेंगे और हर जगह आप जीत हासिल करने वाले हैं। मिला जुला करके देखा जाए तो मेहनत से, अपनी लगन से आप हर समस्या से पार पाएंगे, हर समस्या को छोटा कर देंगे। तो वहीं घर से बाहर निकलना, आना जाना तो ज्यादातर जगहों पर कम ही है, तो किसी इंटरनेट या किसी और संचार के माध्यम से कोई खुशखबरी, कोई शुभ समाचार आपको मिलने वाला है। राह में जो भी रुकावटें आ रही थी, परेशानियां आ रही थी, जो कठिनाइयां आ रही थी, प्रेम के क्षेत्र में जो परेशानियां आपकी आ रही थी, वो सब आप दूर कर सकेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। वहीं अगर प्यार को विवाह में तब्दील करना चाहते थे और इसके लिए घर परिवार से चाहते थे कि उनकी मर्जी मिल जाए और अभी तक नहीं मिल रही थी, अब मिलेगी।
अब मिलेगी। आप अपने घर परिवार वालों को, अपने पेरेंट्स को मना सकते हैं। समाज में भी आपका मान सम्मान नाम बढ़ने वाला है। कोई विशेष उपाय की आवश्यकता नहीं, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करते रहिए, लाभ मिलेगा आपको। बात मिथुन की कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए शुक्र द्वितीय भाव में गोचर करेंगे और अभी तक आप ही की राशि पर थे, अब धन भाव में गोचर कर रहे हैं। तो यह गोचर बढ़िया है आर्थिक स्थिति के दृष्टिकोण से। जब मिथुन में थे यानी आपकी राशि पर थे तब भी बढ़िया था, और अब जबकि आपकी राशि से द्वितीयस्थ गोचर कर रहे हैं तब भी आपके लिए बढ़िया है। पैतृक संपत्ति से आपको लाभ मिल सकता है। पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई परेशानी थी वो दूर हो जाएगी। मिला जुला करके देखा जाए तो मिथुन राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर सुख समृद्धि में बढ़ोतरी लाने वाला है। जीवन में खुशियां आएंगी। द्वितीय भाव से खाने पीने का विचार करते हैं और शुक्र को तो जानते ही हैं आप, ये सुख और भोग के कारक हैं। तो स्वादिष्ट व्यंजनों को का भोग करना, इसमें दिलचस्पी आपकी बढ़ेगी। और मैं हमेशा कहा करता हूं कि जहां भोग बढ़ा वहां रोग के लिए तैयार हो जाइए। तो अगर उम्र दराज हैं तो आप नहीं चाहेंगे कि शुगर हो जाए आपको, सावधान रहिएगा। खान पान से परेशानी भी बढ़ती है, भोग सदैव रोग की ओर ले जाता है। एक और बात, भोजन में मिठास थोड़ा कम हो परंतु वाणी में अवश्य मिठास आने वाला है। व्यक्तित्व आपका आकर्षक होने जा रहा है। मिथुन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो बुध शुक्र का यह गोचर बेहद बढ़िया है। प्रेम संबंध में सफलता, सबसे ज्यादा सफलता आपको प्रेम संबंधों में मिलेगी। प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो बढ़िया, सुख मिलने वाला है, ऐश्वर्य और भोग की वृद्धि होने वाली है। हो सकता है इस गोचर काल के दौरान आप घर में अंदरूनी रूप से साज सज्जा पर उसके ध्यान दें और आप ऐसा कर सकते हैं। तो मिला जुला करके मिथुन राशि के लिए सभी प्रकार से बढ़िया है यह गोचर। किसी विशेष उपाय की आवश्यकता तो नहीं है। श्री सूक्त का पाठ आप करते रहिए अथवा श्रवण करिए, कृपा मिलती रहेगी और धनागमन की संभावना भी बनी रहेगी। KARK की अगर हम बात कर लें तो आपकी राशि पर ही यह गोचर चल रहा है, प्रथम भाव में, यानी आपकी राशि पर। तो सीधी सी बात है, सुख सुविधाओं में वृद्धि होना, सुख सुविधाओं का आनंद उठाना, यह सब कुछ हो सकेगा। शुक्र आपके लिए देखा जाए तो लाभेश और सुखेश होकर के आपके व्यक्तित्व से संबंध बनाएंगे, तो जहां आर्थिक मुनाफा होने वाला है वहीं आपके व्यक्तित्व में भी ठहराव आएगा, रिश्तों में संतुलन स्थापित होगा, घर का माहौल खुशहाल होगा, मित्रों के साथ संबंध मधुर होने वाले हैं, पारिवारिक जीवन सुखद होगा, सभी प्रकार से बढ़िया। विपरीत के प्रति आकर्षण बढ़ेगा। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो इस गोचर काल के दौरान कर सकते हैं, और प्यार को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और दाम्पत्य जीवन में परेशानी है तो उसे दूर करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। शुक्र पर शनि की दृष्टि का होना एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, इस तरफ आपको उकसाएगा। अगर आपने ऐसा किया तो निसंदेह समाज में आपकी छवि खराब होगी। एक और बात, अगर किसी प्रकार की समस्या में पड़ गए हैं घबराइए मत।
समस्या से निकलने के लिए जीवन साथी का साथ आपके लिए रामबाण है। किसी भी तरह की दिक्कत और परेशानी से छुटकारा चाहते हैं तो जीवन साथी का साथ लीजिए, आपको मुक्ति मिल जाएगी। व्यापारी हैं, व्यापार में सफलता और बड़ा व्यापार करना चाहते हैं और व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं, यह गोचर काल आपके लिए फायदेमंद सिद्ध हो जाएगा। तो मिला जुला करके KARK राशि के जातकों के लिए भी शुक्र का यह गोचर बढ़िया फल देने वाला है। विशेष किसी उपाय की आवश्यकता अगर है तो भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ का गन्ने के रस से अभिषेक करते रहिए और विशेष करके गन्ने का रस मंगलवार को अर्पित आप करिए। मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी, धनागमन के रास्ते बने रहेंगे। सिंह के लिए बारहवें में होने जा रहा है यह गोचर। आमतौर पर जब भी कोई गोचर छठवां आठ, छठवें, आठवें, बारहवें अथवा चतुर्थ में हो तो उसे अच्छा नहीं कहते, लेकिन शुक्र को बारहवें में कोई बुरा नहीं कहेगा। शुक्र बारहवें में भी अच्छा फल देते हैं। जाहिर सी बात है, यह सुख की ओर आपको अग्रसर कर देते हैं। अब इस समय गोचर की स्थिति पर जरा गौर करिए। शुक्र बारहवें में गोचर कर रहे हैं, परंतु शनि से दृष्ट होकर के। सुसिंह राशि के जातकों को मैं ये तो नहीं कहूंगा कि यह गोचर आपके लिए ठीक नहीं है, परंतु यह जरूर कहूंगा कि हार्मोनल चेंजिंग आपके अंदर होगा, बदलाव होगा और इसी बदलाव के शिकार हो सकते हैं आप। आपकी गलती आपको मुश्किल में डाल सकती है। शुक्र का संबंध बारहवें से बने और शनि से संबंध हो जाए तो सीधी सी बात है, किसी स्त्री के कारण, मैं पुरुषों को विशेष रूप से सावधान करना चाहूंगा, स्त्री के कारण मुश्किल में पड़ेंगे, जेल यात्रा तक की स्थिति ले आ देते हैं। सो जरा सावधान रहिए। वासना का स्तर जितना निम्न होगा, आपके उत्थान का स्तर उतना ही ऊंचा हो जाएगा। जीवन स्तर को उच्च बनाने पर विचार करिए, पतन की ओर ले जाने से बचिए। व्यर्थ का व्यय करने से अच्छा है अच्छे चीजों पर व्यर्थ खर्च करिए। विदेश में कहीं पैसा इत्यादि फंसा हुआ है तो वो प्राप्त करने के लिए बढ़िया समय है और व्यापार नया शुरू करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, उससे आपको लाभ प्राप्त होगा। परंतु मैं फिर से एक बात बता दूं, चारित्रिक पतनता ही इस समय आपको मुश्किल में डालेगी, अन्यथा शुक्र का यह गोचर आपके लिए फायदेमंद है। अगर देखा जाए तो सिंह राशि के लिए अगर मैं परसेंटेज निकालूं तो लगभग यह गोचर 80%, जरा गौर करिए, मैंने ज्यादातर परेशानियां गिनाई, लेकिन मैं कहूंगा 80% आपके लिए फायदेमंद है, 20% परेशानी। और वो 20% परेशानी क्यों है? आपके भटकाव के कारण। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करते रहिएगा, आत्मविश्वास बना रहेगा और गलत राह पर जाने से आप बचे रहेंगे। बात KANYA की कर लेते हैं। KANYA राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो हो सकता है बोलने के क्रम में मैं शुक्र की जगह बीच-बीच में बुध बोल जाऊं तो आप लोग इसे शुक्र ही समझिएगा, क्योंकि कल ही शुक्र का राशि परिवर्तन, बुध का राशि परिवर्तन मैंने बता बनाया था। जबान पर बार-बार बुध आ जा रहा है, मुझे ऐसा प्रतीत हुआ है कि बीच में भी मैंने एक आध बार बुध कह दिया है, तो इतना तो आप समझ ही रहे होंगे कि मैं शुक्र की बात कर रहा हूं। बात हम KANYA की कर रहे हैं। KANYA राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो शुक्र का यह गोचर लाभ भाव में होने जा रहा है। अब शुक्र आपके लिए सर्वाधिक योग कारक प्लेनेट है, क्योंकि ये आपके लिए नवमेश और धनेश होकर के लाभ भाव में संचरण करेंगे तो महाधन योग का निर्माण करेंगे, नहीं कर रहे हैं तो महाधन योग का निर्माण इन्होंने कर दिया है।
सीधी सी बात है, यह अवधि आपके लिए आर्थिक रूप से बेहद मजबूत होकर के आ रही है, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होने वाली है। कई क्षेत्रों से आर्थिक मुनाफे का असर दिखाई पड़ रहा है। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से भी आपको मदद मिल जाएगा। भौतिक सुख सुविधाओं का लाभ, आनंद कौन नहीं उठाना चाहता, इस समय आप उठाएंगे। गोचर में अगर आप देखें तो वर्तमान समय में राशि से शनि आपके पंचमस्थ चल रहे हैं, जो कि ठीक नहीं है, और शुक्र की दृष्टि शनि, शनि की दृष्टि शुक्र पर होगी और शनि लाभ के रास्ते में रोड़े अटकाने का काम जरूर करेंगे, परंतु आप घबराइएगा मत, धैर्य बनाकर के आगे बढ़ते चले जाइए। साफ सुथरा रहना, सौंदर्य के साथ रहना, इससे भी शुक्र को बल मिलता है। तो साफ सुथरा वस्त्र धारण करिए, साफ सुथरा रहिए। फैशनेबल कपड़ा और परफ्यूम इत्यादि पर खर्च तो होगा, दोस्तों की गिनती भी बढ़ेगी। हो सकता है वो सारी मक्खियां भिनभिनाने लगेंगी जो आपको गुड़ समझती हैं, परंतु ये बात जरूर ध्यान रखिएगा कि आपको सावधान रहना है। सामाजिक दायरा तो बढ़ाना है, लेकिन ऐसे लोगों का दायरा नहीं बढ़ाना जो केवल और केवल आपके पास इसीलिए आ रहे हैं ताकि आपका धन उड़ा सकें, मजा आपके धन का ले सकें। विपरीत से संबंध तो मजबूत होगा, परंतु एक बात ख्याल रखिएगा कि अगर एक्स्ट्रा किसी ऐसे चक्कर में आप पड़ेंगे, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह के चक्कर में पड़ेंगे तो परेशानी में पड़ जाएंगे। तो मैं आपको सावधान करना चाहता हूं। हां, प्रेम संबंध में तो बहुत बढ़िया है, ये समय 28 तारीख तक का समय आपके लिए यादगार बन जाने वाला है। प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। कनक धारा स्तोत्र का पाठ आपके लिए बेहद फायदेमंद होगा इस गोचर काल के दौरान, करते रहिए ताकि मां लक्ष्मी की और कृपा आपको प्राप्त होती रहे। TULA की बात अगर करें तो आपके राशिपति हैं शुक्र और ये जाकर के दसम में गोचर करने जा रहे हैं। दसम में गोचर करेंगे, कहां कहां का ये फल दे रहे हैं तो अष्टम का फल दे रहे हैं और साथ ही साथ आपके राशि का, तो अष्टम का इन्हें दोष नहीं होगा, दसम में गोचर करेंगे। देखिए कुछ मामलों में तो आपको सावधान जरूर रहना होगा, जैसे कार्यस्थल पर बेवजह के लड़ाई झगड़ा, या कई बार क्या होता है कि किसी विपरीत शुक्र के गोचर की अगर हम बात करें तो ऐसा तो हम नहीं कह सकते कि शुक्र का गोचर केवल पुरुषों के लिए होगा, स्त्रियों के लिए भी होगा, लेकिन चूंकि शुक्र भोग और ऐश्वर्य के कारक हैं तो कहीं ना कहीं पुरुषों के मामले में यह विशेष रूप से विचारणीय हो जाते हैं। तो यहां पर मैं आपको सावधान करना चाहूंगा कि किसी महिला मित्र के कारण हो सकता है बेवजह के लड़ाई झगड़े में आपको पड़ना पड़ जाए, तो इस मामले में जरा सावधान रहिएगा। फिजूल के बहस में, फिजूल के लड़ाई झगड़े में अपनी ऊर्जा बर्बाद मत करिए, मानहानि की भी संभावना इससे बन जाएगी। और इन सब से अगर आप खुद को दूर रखते हैं तो फिर देखिए कार्यक्षेत्र में जबरदस्त सफलता मिलेगी। नौकरी चली गई है तो आपको विशेष रूप से प्रयत्न करना पड़ेगा, सफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में है, विवाहिक, वैवाहिक सुख में है आप, तो जो समस्याएं उत्पन्न हो रही थी उसे दूर करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए, नहीं तो अब मेरे पूर्व में बताई बातों को जरा एक बार अपने ऊपर लागू कर लीजिए। अगर आपने विवाह विवाहेतर संबंध बनाया तो घर का माहौल खराब हो जाएगा, क्योंकि जीवन साथी से कुछ छुपा रहेगा नहीं, ये सारी चीजें छुपाई जा नहीं सकती, तो ये छुपेगा नहीं और घर का माहौल खराब होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि घर का माहौल खराब ना हो तो अपने आप को संभाल करके रखिए, किसी भी प्रकार के विवाद से बचिए, भाग्य के सहारे आप आगे बढ़ते चले जाइए, भाग्य साथ देगा। और मैं इतना तो बता सकता हूं कि भाग्य के सहारे आपकी सारी जीवन काल में जो भी रुकावटें आ रही थी, परेशानियां आ रही थी, सब दूर हो जाएंगी। करियर के दृष्टिकोण से भी मैं इस समय को बहुत खराब नहीं देख रहा हूं, आपके लिए बढ़िया है। नौकरी में प्रमोशन इत्यादि चाहते हैं तो यहां पर आपको रास्ता मिलेगा, खुद को स्थानांतरित करके आप प्रमोशन पा सकते हैं। देखिए, मैंने कुछ मामलों में परेशानी आपको बताई, लेकिन अगर परसेंटेज निकाल करके दिखाया जाए तो TULA राशि के जातकों के लिए लगभग 90 से 95% यह गोचर फायदा देने वाला है, और जो 5% के आसपास परेशानी है वो कहीं ना कहीं आपकी गलतियों के कारण है। तो सावधानी के साथ इस गोचर का लाभ उठाइए और मां भगवती जगदम्बा की आराधना करते रहिएगा। शुक्र के बीज मंत्र का जप करिए, इससे विशेष आपको फायदा मिलेगा। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यह गोचर भाग्य भाव में होने जा रहा है, नवम भाव में होने जा रहा है। अब देखा जाए तो व्ययपति और साथ ही साथ शुक्र आपके लिए सप्तमेश होकर के भाग्य भाव में गोचर कर रहे हैं। क्या कहना चाहता है ये? ये समय कहना चाहता है कि अगर इस गोचर का आपको लाभ चाहिए तो जीवन साथी की बात को मानिए। जीवन साथी की बात को मानेंगे आपका काम बनेगा, मन को शांति मिलेगी। आध्यात्मिक कार्यों के प्रति खुद को समर्पित करिए, पिता की सेहत का ख्याल भी रखिए, पिता की जरूरत का भी ख्याल रखिए। प्रेम संबंध में कोई भी झूठा वादा और झूठी बातें आपके प्रेम संबंध को तोड़ने का काम करेंगी। अगर आप चाहते हैं कि प्रेम संबंध में मजबूती आए, आपको प्रेम संबंध में खुशी मिले, तो एक बात का ख्याल रखिए, झूठ न बोलिए। जीवन के प्रति उदार दृष्टिकोण बनाए रखना इस समय आपके लिए बेहद जरूरी है। और वो कैसे बनेगा? सबके प्रति मैत्री भाव रखना, चाहे वो आपके छोटे भाई बहन हो, माता पिता हो, आपके प्रेमी जो आपके से प्रेम करते हैं, सबके प्रति उदार दृष्टिकोण बना लीजिए, आपकी समस्याएं खुद ब खुद दूर होती चली जाएंगी। आर्थिक दृष्टिकोण से भी यह गोचर बढ़िया होगा, बैंक, बैंक बैलेंस भी कहीं ना कहीं बढ़ेगा और यह बैंक बैलेंस जीवन साथी के सहयोग से होगा। अब बेवजह कपड़ों पर, परफ्यूम पर, फैशनेबल चीजों पर जरूरत नहीं है तब भी खर्च करें तो फिर धन कहां से बढ़े। तो आप जरा सोच समझ करके ही व्यय करिए, इस गोचर का आपको फायदा मिल जाएगा। उपाय के तौर पर तो कोई विशेष आवश्यकता नहीं है, गाय की सेवा, गाय को गुड़ खिलाना आपके लिए बेहद फायदेमंद होगा, तो आप ऐसा अवश्य करिएगा। धनु की हम बात करेंगे। धनु राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो अष्टम में होने जा रहा है यह गोचर, और धनु राशि को जरा सतर्क और सावधान करना चाहता हूं। वैसे तो शुक्र का गोचर विशेष नुकसान किसी को नहीं पहुंचाता, लेकिन धनु राशि को मैं सावधान करना चाहूंगा। विपरीत से इस समय आपको मुश्किल में पड़ना पड़ जाएगा। विपरीत के साथ दोस्ती खूब बढ़ेगी, जरा गौर करिए। जिनको आप पसंद करते थे वो सामने से हो सकता था अब तक आपको निगलेक्ट कर रहे हो, लेकिन अब सामने से वो आपकी तरफ आ, उनका आकर्षण बढ़ेगा, लेकिन आप किसी मुश्किल में पड़ सकते हैं।
तो आपको जरा सावधान रहना पड़ेगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह से आपको बिल्कुल बच करके रहना होगा। सुख सुविधाओं से जुड़ी चीजों की खरीदारी इत्यादि पर आपका व्यर्थ व्यय हो सकता है। इन चीजों पर व्यर्थ का व्यय करना बंद करिए। हालांकि अप्रत्याशित लाभ की पूर्ण संभावना बन रही है, क्योंकि लाभेश शुक्र अष्टम से संबंध बना रहे हैं, सो हो सकता है शेयर मार्केट इत्यादि से या कहीं और से आकस्मिक धन लाभ मिले। वहीं ससुराल में से अगर रिश्तों में खराबी आ गई थी या संबंध बिगड़ गया था, वो दूर हो जाएगा। तो एक और बात, नया वाहन या घर, अब चूंकि इस समय पितृपक्ष चल रहा है तो नया चीज तो नहीं खरीदना चाहिए, लेकिन जो लोग ये नहीं मानते वो खरीदेंगे ही, वहां पर बात बन सकती है, यानी कि नया वाहन या घर इत्यादि का योग भी बन रहा है। तो मिला जुला करके dhanu राशि के जातकों के लिए यह गोचर कहीं ना कहीं 40 और 60, 40% ही फायदा, 60% परेशानी लेकर के आ रहा है। वाणी पर नियंत्रण रखना है और साथ ही साथ आपको अपने चरित्र पर भी कंट्रोल रख करके चलना है। चरित्र के कारण आप परेशानी में पड़ सकते हैं, तो सावधान रहिए और सावधान रह करके आगे बढ़िए। यह गोचर आपको फायदा देगा। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ अवश्य करिएगा और गाय को गुड़ अवश्य दीजिएगा, लाभ मिलेगा। बात makr की कर लेते हैं। makr राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर सप्तम भाव में होने जा रहा है। विपरीत के प्रति आकर्षण बढ़ जाना और विपरीत के कारण ही किसी विवाद में पड़ जाना, ऐसा होगा। विवाद होगा किसके साथ? जीवन साथी के साथ। और अगर आपने अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं रखा तो घर का माहौल खराब होगा। अपने ऊपर आपको कंट्रोल रखना होगा। मन पर नियंत्रण बनाइए और विपरीत का सम्मान करिए। मैं ये दोनों के लिए कह रहा हूं, स्त्री और पुरुष दोनों। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह करते हैं तो इस बात के लिए तैयार रहिएगा कि किसी मुश्किल में पड़ेंगे, कोई बड़ा नुकसान आपको हो सकता है। सो सुरक्षा तो इसी में है कि आप इस तरह का कोई भी गलत कार्य न करें, परेशानियों से बचे रहेंगे। अपने जीवन साथी को लेकर के जितना हो सके सतर्क रहिए और जीवन साथी के बारे में सोचिए, जीवन साथी के साथ बने रहिए, ठीक रहेगा। व्यापारियों के लिए ठीक है यह समय, और जो लोग प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं उनके लिए भी बढ़िया है यह समय। तो निकल करके जो निष्कर्ष आ रहा है makr राशि के लिए, यह गोचर ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है सभी प्रकार से। इस गोचर का आपको लाभ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में भी सफलता है, प्रेम और विवाह के क्षेत्र में भी, बस जीवन साथी का ख्याल और अपने चरित्र का विशेष रूप से ध्यान। कोई विशेष उपाय की आवश्यकता तो नहीं दिखाई पड़ रही आपके लिए। गाय को आप हरा चारा देते रहिएगा, इससे फायदा मिलेगा। और बात कुंभ की कर लेते हैं। कुंभ के लिए देखा जाए तो शुक्र का गोचर षष्ठम में होने जा रहा है। जैसा मैंने कहा कि शुक्र बहुत ज्यादा कष्ट नहीं प्रदान करते, तो शुक्र का गोचर षष्ठम में भी ठीक ठाक फल देने वाला होता है।
हां, यहां होने से व्ययाधिक्य अवश्य होगा, परंतु ये व्यय कराते कहां हैं? तो आपके सुखों पर। अब अपने सुखों पर कोई व्यय करे तो ये गलत तो हो नहीं सकता। अब मैं बार बार कहूंगा कि जब आप भोग करेंगे तो रोग की ओर प्रवृत्त होंगे, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां होंगी। अतः आपको भोग तो करना है, परंतु परहेज और बचाव के साथ, नहीं तो यह भोग बीमारी का रूप ले ले, कोई गंभीर समस्या उत्पन्न हो सकती है। किसी भी प्रकार के विवाद में पड़ने से आपको बचना है, अन्यथा उस विवाद में बुरी तरह से आप उलझ सकते हैं। कोई भी अनैतिक कार्य, गैर कानूनी काम समाज में आपकी छवि को धक्का पहुंचा सकती है। स्वभाव निसंदेह इस गोचर काल के दौरान खर्चीला हो जाएगा, पैसे व्यर्थ में आप खर्च करने लगेंगे। मैं एक बार सलाह दूं कि पैसों का खर्च जरा सोच समझ करके करिए, और इस गोचर काल के दौरान हो सकता है आपके विरोधी थोड़े मजबूत हो जाएं, आपको परेशान करने का काम करें। तो ये छोटी छोटी परेशानियां हैं सामान्य सी, इनको आप संभाल लीजिए। खुद को मजबूत बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, जो जो आपसे हो सके वो करिए। कार्यक्षेत्र में जो भी वरिष्ठ जन हैं उनका सहयोग लीजिए, उनके सहयोग से आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी। हां, उन पर निर्भर नहीं रहना है, जो करना है अपने बदौलत, दूसरों की चाहे वो वरिष्ठ जन ही क्यों ना हो, निर्भर नहीं रहना, निर्भर अपने ऊपर रहना, और तब आप आगे बढ़कर के काम करिए, आपको फायदा मिलेगा। उपाय के रूप में आपको भी बस सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करते रहना है, लाभ मिलेगा। meen की बात कर लेते हैं। meen राशि के जातकों के लिए शुक्र का यह गोचर पंचम भाव में होने जा रहा है, लेकिन यह गोचर कहीं ना कहीं संतान को लेकर के चिंता में डालने वाला है। हां, कुछ मामलों में अच्छाइयां भी, क्योंकि यहां से आकस्मिक धन लाभ भी आपको होने वाला है। पराक्रम में आपकी वृद्धि होगी, खुशियां आएंगी, परंतु चिंता भी साथ में होगी। यानी खुशियों के इस काल में अनावश्यक चिंता भी आपको हो सकती है। प्यार के क्षेत्र में, रोमांस के क्षेत्र में बाहर ही आने वाली, यानी उस मामले में तो ये 28 सितंबर तक का जो समय है आपके लिए यादगार सिद्ध होने वाला है। रंगीन बन जाएगी जिंदगी, शत्रु पराजित हो जाएं आपसे, मिला जुला करके इस मामले में ठीक है। आय के कई स्रोत खुलते दिखाई पड़ रहे हैं, आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होने वाली है। वैसे तो इस कोरोना काल ने सबको परेशान कर दिया, लेकिन ग्लैमर व संगीत के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, विशेषकर संगीत के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो यह गोचर काल आपके लिए बढ़िया होने वाला है। या संगीत के क्षेत्र में आपका रुझान है तो आपकी रुचि और बढ़ेगी और वहां सफलता के रास्ते खुलेंगे। प्रेमी के साथ अच्छा समय बीतने वाला है और प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं तो एक बार अपने पेरेंट्स से बातचीत करिए, रास्ता बनेगा। श्री सूक्त का पाठ आपके लिए बढ़िया रहेगा, श्री सूक्त का पाठ करिए। तो प्रिय दर्शकों, यह था शुक्र राशि परिवर्तन का प्रभाव। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।